नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel jenny education पे, जहां पर आपको मिलेगी दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी।
आज हम बात करेंगे Candid B cream के बारे में। Candid B cream के क्या यूज़ हैं, आखिर कौन-कौन सी बीमारी, डिजीज़ या डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट में इसको यूज़ किया जाता है, इसके क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और इसको यूज़ करते टाइम कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए, इसकी मैकेनिज्म एक्शन क्या है, यानी ये क्रीम बॉडी में किस तरीके से अपने इफ़ेक्ट शो करती है या कैसे काम करती है, पूरी डिटेल से इस क्रीम के बारे में हम बात करने वाले हैं।
उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आइए जानते हैं इस ड्रग के क्या यूज़ है, कौन-कौन सी बीमारी, डिजीज या डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट में इस ड्रग को यूज़ किया जाता है।
तो बात करते हैं इस Candid B cream के यूज़ के बारे में, आखिर कौन-कौन सी बीमारी, डिजीज़ या डिसऑर्डर के ट्रीटमेंट में इसको उपयोग किया जा रहा है। सो Candid B cream एक कॉम्बिनेशन मेडिसिन है जिसका उपयोग स्किन के बहुत सारे ऐसे इन्फेक्शन होते हैं, उस इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट में इसको यूज़ किया जाता है। और ये कुछ ऐसे सिम्टम्स होते हैं जैसे कि स्किन पर redness होना, swelling होना, itching होना, यानी लालिमा हो जाती है, सूजन आ जाती है या खुजली होने लगती है, तो उसके ट्रीटमेंट में इस Candid B cream को प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। तो यहाँ पर इस क्रीम के अंदर दो ऐसी ड्रग होती हैं, एक clotrimazole है और दूसरी बेक्लोमिथासोन है। clotrimazole एक एंटीबायोटिक है। तो इस क्रीम का यूज़ फंगस के द्वारा अगर कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो उसके ट्रीटमेंट में इस Candid B cream को यूज़ किया जा सकता है। अब इस फंगल इन्फेक्शन की वजह से ऐसे बहुत सारे इन्फेक्शन होते हैं जैसे कि एथलीट फुट की समस्या हो सकती है, यानी पैरों की उंगलियों के बीच में जो है खुजली होने लगती है, redness हो जाती है, लालिमा होने लगती है। रिंग वॉर्म के ट्रीटमेंट में यूज़ किया जा सकता है। Vaginal thrush and sweat rashes, यानी पसीने की वजह से छोटे-छोटे जो पिंपल होने लगते हैं और उनमें खुजली होने लगती है, तब इस क्रीम को यूज़ किया जा सकता है। ऑल ओवर अगर हम बात करें इस क्रीम के यूज़ के बारे में तो ये जो क्रीम है ये फंगस की वजह से अगर स्किन पर इन्फेक्शन हो जाता है तो उसके ट्रीटमेंट में इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो clotrimazole है ये एक एंटीबायोटिक है जो कि जो फंगस है उनको किल करती है और उनकी ग्रोथ को रोकती है। और यहाँ पर दूसरी जो ड्रग है बेक्लोमिथासोन, ये कुछ ऐसे केमिकल मीडिएटर होते हैं जिनकी वजह से स्किन पर itching होने लगती है, redness होने लगती है या swelling होने लगती है, तो उसको ये स्टॉप करता है, रोकता है। तो अब इस क्रीम के बारे में और डिटेल से जान लेते हैं। इस क्रीम के अंदर क्या कॉम्पोजिशन है, कितनी क्वांटिटी इसके अंदर प्रेजेंट होती है, क्या प्रिजर्वेटिव है और किस तरीके से इसको यूज़ करना है। सो यहाँ पर Candid B cream जिसके अंदर clotrimazole और बेक्लोमिथासोन दो एक्टिव इंग्रेडिएंट है इसके अंदर। clotrimazole एंटीबायोटिक है और बेक्लोमिथासोन जो कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड ड्रग है। ये 20 ग्राम का पैक है। तो ये जो क्रीम है ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम की एंटी माइकोटिक क्रीम है, एंटी इन्फ्लामेटरी क्रीम है, साथ ही साथ ये एंटी प्यूराइटिक क्रीम है।
तो यहाँ पर इसके कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं, क्या कंपोजिशन है इसका। इसके अंदर clotrimazole प्रेजेंट होता है as per Indian pharmacopoeia one percent weight by weight. Beclomethasone dipropionate as per Indian pharmacopoeia जो कि zero point zero two five percent होता है वेट बाई वेट। क्रीम का बेस इसके अंदर क्वांटिटी सफिशिएंट है और प्रिजर्वेटिव इसके अंदर ऐड किए गए हैं जो कि बेंजाइल अल्कोहल है वन परसेंट है ये weight by weight. Methyl paraben है जो कि ज़ीरो पॉइंट वन फाइव परसेंट है वेट बाई वेट, और प्रोपाइल पैराबेन जो कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट है वेट बाई वेट। ये एज पर इंडियन फार्माकोपिया है। अब इसके बारे में और डिटेल से देखें तो ये जो क्रीम है ये एक्सटर्नल यूज़ के लिए है, फॉर एक्सटर्नल यूज़ ओनली। आप इसको एक्सटर्नली स्किन के इन्फेक्टेड एरिया पर अप्लाई कर सकते हैं। Store at a temperature below 25 degree centigrade. 25 degree centigrade से कम टेम्परेचर पर इसको स्टोर करके रखना है और फ्रीज नहीं करना है इसको। इसको ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करती है। सो ये इसकी डिटेल है।
आइए जानते हैं इस ड्रग की क्या मैकेनिज्म एक्शन है, यानी ये ड्रग बॉडी में किस तरीके से अपने इफेक्ट शो करती है या काम करती है।
सो यहाँ पर बात करते हैं Candid B cream के मैकेनिज्म एक्शन के बारे में। Candid B cream combination medicine है जिसके अंदर दो एक्टिव इंग्रेडिएंट है, एक है बेक्लोमिथासोन और दूसरी clotrimazole है। सो, यहाँ पर बेक्लोमिथासोन एक स्टीरॉयड है जो कि कुछ ऐसे केमिकल मीडिएटर होते हैं, मैसेंजर होते हैं जिनके रिलीज़ को ये रोकती है, क्योंकि इन्हीं की वजह से स्किन पर redness होती है और सूजन आती है, itching होने लगती है। clotrimazole एक एंटीफंगल एजेंट है, ये एक एंटीबायोटिक है जो कि फंगस की ग्रोथ को रोकती है और उनकी जो ग्रोथ है जिसकी वजह से इन्फेक्शन हो जाता है और बढ़ जाता है तो उनको ये रोकती है और उनकी जो प्रोटेक्टिव कवरिंग जो होती है उनको ये बनने से रोकती है clotrimazole.
आइए जानते हैं इस ड्रग के क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो कौन कौन से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं।
अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं इस क्रीम से। सो, जिस साइड पर इस क्रीम को अप्लाई किया जाता है उस साइड पर बर्निंग सेंसेशन हो सकता है, इरिटेशन हो सकता है, itching हो सकती है और redness हो सकती है। तो ये जो साइड इफ़ेक्ट है ये ज़्यादा देर तक नहीं रहते हैं। जिस टाइम आप इस क्रीम को अप्लाई करते हैं उस टाइम हो सकता है या कुछ टाइम बाद हो सकता है। अगर आपको लॉन्ग टाइम के लिए ये साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले तो आप तुरंत डॉक्टर से सलाह लीजिए। और फ्रेंड्स, आपसे एक ही बात कहना चाहूँगा कि आप कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टर की सलाह के ना ले, आप एक बार फार्मासिस्ट से कंसल्ट कर सकते हैं, डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। अब बात करते हैं इसकी सावधानियों के बारे में। इसको यूज़ करने से पहले कौन-कौन सी सावधानियाँ रखनी चाहिए। जिन लोगों को, जिन पेशेंट को इस क्रीम से एलर्जी हो उनको इसका यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसे पेशेंट होते हैं, पीपल होते हैं जिनको किसी स्पेसिफिक क्रीम से या स्पेसिफिक इंग्रेडिएंट से एलर्जी होती है। तो जिन लोगों को इस क्रीम से एलर्जी है उनको इसका उपयोग नहीं करना चाहिए।
अब बात करते हैं इस Candid B क्रीम को कैसे यूज़ करना चाहिए। तो ये जो क्रीम है आप एक्सटर्नली यूज़ कर सकते हैं और जिस साइड पर, जिस स्किन के पार्ट पर इन्फेक्शन हुआ है उस पार्ट को आप पहले वॉश कर लीजिए, उसके बाद इस क्रीम को आप अप्लाई कर सकते हैं। जितनी डोज डॉक्टर द्वारा बताई जाती है उतनी ही जो डोज है वो अप्लाई करनी है। तो इस तरीके से आप इस क्रीम को यूज़ कर सकते हैं। जिस पार्ट पर इन्फेक्टेड एरिया पर इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं।
और दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें। आप एक बार डॉक्टर से भी कंसल्ट कर सकते हैं, फार्मासिस्ट से भी कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपकी हेल्थ के लिए डेंजर हो सकता है। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही ऐसी वीडियो मिलती रहेगी। Thank you very much for watching this video.